अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आपको मैं कतर से सुनाने वाला हूँ। साथियों, बहुत सारे मेरे वीडियो में भाई लोग मुझे कॉमेंट करके पूछते हैं, भाई बताइए कतर में नया कंस्ट्रक्शन कब स्टार्ट होगा, कतर में नया प्रोजेक्ट कब स्टार्ट होगा, कौन कौन सा प्रोजेक्ट कतर में 2023 में शुरू होने वाला है। क्योंकि दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा कि कोरोना पेंडेमिक जब आया था तो 2019, 2020, 2021 में बहुत ही खराब स्थिति रही, कोई भी नया प्रोजेक्ट का काम नहीं हो रहा था। बस 2022 में थोड़ी तेज़ी हुई क्योंकि फीफा वर्ल्ड कप होने वाला था, स्टेडियम वगैरह को कंप्लीट करना था और रोड वगैरह को सही करना था, इसलिए काम को थोड़ा बढ़ाया गया था। पर नया कंस्ट्रक्शन का काम वहाँ पर बिल्कुल भी नहीं हो रहा था। तो दोस्तों इस साल जो है बहुत सारे नए प्रोजेक्ट का वहाँ पे काम होने वाला है, इसी के बारे में आपको मैं बताऊंगा। तो साथियों न्यू प्रोजेक्ट जो स्टार्ट होने वाला है, जैसा कि वीडियो की स्क्रीन पे आप देख सकते हो, मैं कतर का न्यू कंस्ट्रक्शन का एक ऑफिशियल वेबसाइट को खोला हूं। जैसा कि आप देख सकते हो, new construction project in the Qatar trend trending construction project, यानी दोस्तों कौन कौन सा प्रोजेक्ट पे इसमें काम होगा। तो पहले दोस्तों होगा तनबैक हॉस्पिटल जो कि अलखौर में बनाया जाएगा। इस पर यदि मैं क्लिक करता हूं तो पूरी डिटेल आपको इसमें दिख जाएगा कि क्या क्या वहां पे बनने वाला है और कौन कौन सा काम होगा, पर मैं इतना बताना जरूरी नहीं समझता हूं। दूसरा है साथियों new college of engineering Qatar university का बनने वाला है, इसी साल बनेगा। लगूना रेसिडेंसी दोहा, ये भी इस साल बनेगा, यानी इस साल काम शुरू हो जाएगा। अब दोस्तों मैं ये मैं नहीं कह सकता हूं कि इसी साल बनकर कंप्लीट हो जाएगा, इस साल काम स्टार्ट होने वाला है। अगला इस स्कूल एट अजवा रायन में होगा, कमर्शियल बिल्डिंग बनने वाली है। होटल एट मंसूरी मंसूरा जो कि दोहा में बनेगा। Q E W C new power plant बनने वाला है। फुरजान वादी लुसैल प्रोजेक्ट का काम होगा। E D L Sargi short dome field expansion का काम है। इको फ्लोटिंग होटल, होटल यानी दोस्तों घूमने वाला होटल बनने वाला है। एक दोस्तों एक्सप्रेस एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा जो कि लुसैल सिटी को दोस्तों कनेक्ट कनेक्ट करेगा एक्सप्रेसवे से। अगला काम दोस्तों इसमें होगा नॉर्थ फील्ड एक्सपेंशन प्रोजेक्ट का काम इस साल होने वाला है। कतर नेशनल रेल स्कीम का काम होगा, सर्क क्रॉसिंग का, बुल हनी रीडेवलपमेंट का काम होगा और और हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का जो एयरपोर्ट सिटी प्रोजेक्ट चल रहा है वो भी इस साल काम दोस्तों होने वाला है। ये सारी चीज़ों का दोस्तों डिटेल के साथ यहाँ पे दिया हुआ है, यदि आप पढ़ना चाहो तो इसमें पूरा डिटेल के साथ आप पढ़ सकते हो, पर वीडियो में पूरे दोस्तों पढ़ के बताने लगो तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा ये लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों ये सब प्रोजेक्ट का काम होने वाला है। अब दोस्तों बात उठती कि ये प्रोजेक्ट का काम कब से शुरू होगा, तो भाई जैसा कि मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि मुझे इन्फॉर्मेशन मिली थी कि फरवरी के महीने से फर्स्ट वीक ऑफ या सेकंड वीक ऑफ में स्टार्ट होने वाला है, पर दोस्तों ऐसा नहीं हो पाया। इसलिए मैं पहले ही बोला था कि मैं कंफर्म डेट नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि कंफर्म डेट अभी गवर्नमेंट की तरफ से या कंस्ट्रक्शन की तरफ से नहीं आया है। तो अभी भी ये उम्मीद जताई जा रही कि फरवरी के एंड तक या एंड तक स्टार्ट होने की संभावना है, पर मैं कंफर्म नहीं बोल रहा हूँ। कंफर्म रिपोर्ट जैसे ही आएगी दोस्तों मैं सेपरेट वीडियो उस पर बना दूंगा।
तो बस उम्मीद रखिए कि फरवरी के एंड तक सारा नया प्रोजेक्ट का काम शुरू हो सकता है। अब चलिए अगली जो खबर आ रही है दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा कि अभी टर्की और सीरिया का हालात क्या है। इतने जो भयंकर वहाँ पे भूकंप आए थे जिसके वजह से वहाँ पे हज़ारों लोग मारे गए हैं। तो साथियों इसी को देखते हुए कतर के तरफ से मोबाइल होम को वहाँ पे भेजा गया है। दोस्तों वीडियो के स्क्रीन पे जो फोटोज़ आप देख रहे हैं ये रेडीमेड साथियों घर होता है, यानी ये बनाया जाता है। लगभग दस हज़ार ऐसे घरों को कतर के कतर के तरफ से दोस्तों टर्की और सीरिया को भेजा गया। तो यहाँ पे खबरों को पढ़ भी सकते हैं। Qatar provide ten thousand mobile home for earthquake victims in Turkey and Syria. तो दोस्तों कतर जो लगातार वहाँ पे मदद कर रही है ताकि लोगों को इससे कुछ फ़ायदा या राहत हो सके। अगली जो खबर दोस्तों आ रही साथियों वो भी वो भी साथियों कतर के वहाँ वहाँ जो भूकंप आया उसको को लेकर आ रही। तो दोस्तों कतर के तरफ से कतर में सर्च एंड रेस्क्यू टीम को भेजा गया है रिलीफ ऑपरेशन के लिए टर्की में जो अर्थक्वेक आया था जिसकी वजह से। तो साथियों वीडियो के स्क्रीन पे आप देख सकते हैं टर्की के जो रेस्क्यू टीम है वहाँ पे टर्की पहुँचा है और वहाँ पे इसके स्वागत के लिए वहाँ पे टर्की के कुछ मिनिस्टर वगैरह आए हुए थे। तो ये सभी जो है वो रेस्क्यू टीम है, यानी वहाँ पे जो भी दबे हुए हैं, फंसे हुए हैं, बॉडी जो वहाँ पे फंसे हुए हैं उनको उनके तरफ से वहाँ पे निकाला जाएगा और सबको ज़रूरी चीज़ें वहाँ पे दी जाएंगी। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।